Hello guys, welcome to market up and down YouTube channel पे। मैं कुलदीप आपके लिए अनदर वीडियो के साथ। आज है थर्टीन अक्टूबर और आज मैं स्पेशली बात करने वाला हूँ ट्रेडर्स के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए। मैं आज एक नया एपिसोड लेके आ रहा हूँ जहाँ पे हम लोग हर रोज़ बात करेंगे एक प्रॉफिटेबल, कंसिस्टेंट, सक्सेसफुल ट्रेडर, एक सक्सेसफुल माइंड सेटअप कैसे बनाना है, ये चीज़ को लेके मैं यहाँ पे ये एपिसोड में बातें करते रहूँगा। हालांकि इसके अलावा कल के लिए bank NIFTY, NIFTY और इसके अलावा स्टॉक्स के लिए क्या Levels हो सकते हैं, ये मैंने पूरे मेरे एनालिसिस से निकालता हूँ और आपके साथ शेयर करूँगा इस वीडियो में। इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक अच्छे स्टॉक्स भी बताऊँगा और अपना जो सिंपल मंत्रा है मैं यहाँ पे आपसे एक शेयर करूँगा जो कि हर कोई जानता है। मैं सिंपल मंत्र के साथ चलता हूँ कि ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, सिंपल इजी वे में फॉलो करो, कीप शॉर्ट एंड सिंपल। बस काफ़ी सारे स्टूडेंट से क्वेरी आता है कि ये इंडिकेटर्स फलाना फलाना, काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती है, बट मैं सिंपल बताना चाहूँगा, आप जितना कम से कम एनालिसिस या कम से कम सेटअप रखोगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा आप अप्लाई कर पाओगे। बिना ज़्यादा वेस्टेज टाइम किए बिना सीधा पॉइंट पे चलते हैं और पॉइंट पे स्टार्ट करते हैं हम लोग। NIFTY का Levels कल के लिए क्या हो सकता है। कल है 14 अक्टूबर और कल के लिए जो NIFTY का Levels है वो आपके सामने मैं यहाँ पे स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, जो कि आपको देख पा रहे हो। फ्यूचर जो है वो यहाँ पे क्लोज हुआ है करीबन 11,937 और अगर आज का अगर आपने हाई देखा होगा तो 11,988 का हाई है। तो उस हिसाब से अगर आप देखोगे तो करीबन कल के लिए जो लोग बाइंग Levels है ये इसके ऊपर हम लोग रख सकते हैं। और एवरेज प्राइस है कल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं क्योंकि 11,950 का जो लेवल है इसके ऊपर या नीचे में काफ़ी अच्छा मूव हो सकता है। बट इसके अलावा इसका जो टारगेट अगर हम लोग 1190 के ऊपर 990 के ऊपर अगर चलता है सही से तो बहुत अच्छे से 12,080 तक पहुंच ही जाएगा। तो इसके पहले वाला जो प्रायर है वो भी तोड़ेगा और इसके ऊपर का जो लेवल आप देख पा रहे हो, आप यहाँ पे स्नैपशॉट लेके कल के लिए सेव कर सकते हो। सेलिंग Levels है वो कल का आज का जो क्लोज है इसके नीचे आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, बट बहुत अच्छा सेलिंग लेवल अगर देखोगे तो 11,820 है। अगर वो अगर क्रॉस होता है तो उसके नीचे आपको 680 और 620 इजीली मिल जाएगा। इसके अलावा आप चार्ट पे अगर देखोगे तो चार्ट पे आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, यहाँ पे ऊपर थोड़ा सेलिंग प्रेशर आ रहा है, बट मैं हाई हर डीप में बाइंग ही प्रीफर करूँगा। इसके बाद चेक करते हैं हम लोग यहाँ पे bank NIFTY का एनालिसिस है। bank NIFTY का एनालिसिस में हम लोग देखेंगे। इसके अलावा वीक्स जो है ना वो 21 पे चल रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा वीक्स, वीक्स बता रहा है कि थोड़ा मूवमेंट बहुत अच्छी तरीके से हो सकता है। फ्यूचर bank NIFTY का जो है क्लोज 23,500 पे क्लोज हुआ है। इसका जो एवरेज प्राइस है वो 23,630 का जो लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कल के लिए भी इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसके ऊपर बाइंग में आ सकते हैं हम लोग। बट बाइंग लेवल जो है बहुत अच्छे Levels है वो 23,840 है और 23,630 के नीचे हम लोग सेलिंग में ही रहेंगे।
बट यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि टारगेट जो है वो ट्वेंटी थ्री वन ट्वेंटी और यहाँ पे जो साइकोलॉजिकल लेवल है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के यहाँ पे यहाँ पे हम लोग हम लोग को सही से समझना है कि यहाँ पे कैसे प्राइस एक्शन मूव कर रहा है, उस हिसाब से हम लोग यहाँ पे वेट कर सकते हैं। ये हो गया bank NIFTY का लेवल से, कल के लिए बहुत काम आने वाली है। बहुत बैंक ऑन जो लेवल है वो ट्वेंटी थ्री सिक्स थर्टी जो लेवल है, बहुत सही लेवल है। इसके नीचे आप बिंदास यहाँ पे सेल कर सकते हो और यहाँ पे वेट करना है आपको टारगेट के लिए सीधा ट्वेंटी थ्री वन ट्वेंटी के लिए। इसके अलावा कल हम लोग देख लेते हैं कि कल क्या चीज़ है। सेलिंग साइड में ज़्यादा रहना चाहिए, प्रीमियम बहुत ज़्यादा है ऑप्शंस में भी, और इसके अलावा हम लोगों को सेलिंग में एक अच्छी खासी, काफ़ी अच्छी बाइंग के बाद हम लोग को काफ़ी अच्छी सेलिंग मिल सकती है स्टॉक्स में भी। ट्वेंटी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो डाउ का लेवल है वो एक हम लोग को कल देखना है। इसके अलावा लोन मॉरेटोरियम का जो डिसीजन वो पेंडिंग है, कल आउटकम आ सकता है। प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा है ऑप्शंस में, तो हम लोग देख सकते हैं। इसके अलावा कल के स्टॉक्स के बारे में बात करूंगा। अंबुजा सीमेंट, अंबुजा सीमेंट में हम लोग बिंदास शॉर्ट सेल कर सकते हैं। टू थर्टी फाइव पे स्टॉप लॉस टू फोर्टी होगा, टारगेट टू ट्वेंटी फाइव टू ट्वेंटी है। तो ऑलमोस्ट ये आपका जो है टारगेट और रिस्क रिवॉर्ड रेशो है वो one is to two, one is to three तक जा रहा है। रैमको सीमेंट में भी आपको शॉर्ट सेल करना है। ये दोनों सीमेंट इंडस्ट्री के आप बिंदास शॉर्ट सेल कर सकते हो। शॉर्ट सेल करना है आपको, एंट्री लेना है सेवन सिक्सटी, सेवन सिक्सटी टू तक आपको एंट्री लेना है। सात सौ सत्तर का जो आपको स्टॉप लॉस होगा, टारगेट जो है सेवन फोर्टी फाइव, सेवन फोर्टी होगा। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि मेरे काफ़ी सारे सोशल्स, टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक पेज है। आप यहाँ पे market up and down करके आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। वहाँ पे ज़रूर ज्वाइन कीजिए। यहाँ पे मैं हर लाइव मार्केट के अपडेट्स करता हूँ, तो कुछ कॉल्स आपको अच्छी तरीके से मिल सकते हैं और अच्छा ट्रेड आ सकता है। इसके अलावा मैं हर वीकेंड में एक सेमिनार और एक अपना कोर्स होता है, उस कोर्स में मैं काफ़ी सारी चीज़ें बताता हूँ, रिवील करता हूँ। मैं खुद ऑप्शन ट्रेडर हूँ। ऑप्शन ट्रेडर के अलावा मैं फ्यूचर्स में पोजीशन हमेशा कैरी करता हूँ। तो यहाँ पे मैं सारी चीज़ें, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैं हमेशा माइंड सेटअप के बारे में बात करता हूँ। और मेरा जो खुद डेवलप किया हुआ हाथी घोड़ा गए चार से पाँच साल का जो मेरा मेहनत है, इसका मैं जो निचोड़ लाया वो हाथी घोड़ा स्ट्रैटेजी है, वो स्ट्रैटेजी मैं यहाँ पे रिवील करता हूँ। सो I hope ये वीडियो आपको कल के लिए काम आया, काम आएगा ज़रूर। अगर अच्छा लगा है ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करने का ज़रूर सोचिए। मिलते हैं अनदर नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then good bye.